आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question says आपको थ्री ऑफ metals को, राइट। सो देखो, सबसे पहले अगर मैं बात करती हूँ कोरोजन की, राइट। सो कोरोजन बेसिकली आपका एक ऐसा फिनोमिनन होता है जिसमें आपके अगर आपने कोई मेटल आपने एक्सपोज कर दिया इनटू द एयर, क्योंकि एयर में आपके पास क्या होती है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन होता है, प्लस आपके पास क्या होता है मॉइस्चर होता है। सो वो मेटल आपका क्या होता है बेसिकली अंडरगो कर जाता है ऑक्सीडेशन, राइट, जिसकी वजह से मेटल की जो हमारे पास क्या होती है उसकी स्ट्रेंथ हो गई, राइट, उसकी स्ट्रेंथ हो गई और उसकी अपीयरेंस हो गई, क्लियर। और भी हमारे पास जो उसकी प्रॉपर्टीज होती हैं लाइक उसकी मेलिबिलिटी हो गई, फाइन, ये सब आपकी क्या कर जाती है डिग्रेड कर जाती है, राइट। सो अगर आपका कोई मेटल आपने एक्सपोज किया एयर में और वो आपका कोरोजन रेजिस्टेंट नहीं है, right, so due to oxidation उसकी स्ट्रेंथ, उसकी अपीयरेंस जो होती है वो डिग्रेड कर जाती है और इसी फिनोमिनन को हम क्या कहते हैं कोरोजन, फाइन। अगर मुझे इसको प्रिवेंट करना है सो आपको कर सकते हो, फर्स्ट आपके पास जो मेथड होता है प्रिवेंशन मेथड्स वो होता है आपके पास अलोइंग, राइट। सो अलोइंग में हम क्या करते हैं, हमारे पास जो मेटल होता है इसमें हम क्या करते हैं, हम मिक्सिंग कर देते हैं आपकी मेटल की, मिक्सिंग कर देते हैं मेटल की विद अनदर मेटल, मतलब with another element, right. Basically element ले लेते हैं बिकॉज उस एलिमेंट में आपका क्या है नॉन मेटल भी आ सकता है और मेटल भी आ सकता है, और यूजुअली metals का ही कोरोजन देखने को मिलता है, राइट। सो हमने अगर किसी मेटल को मिक्स कर दिया विद अनदर एलिमेंट जो आपका मेटल भी हो सकता है या नॉन मेटल भी हो सकता है, सो वो आपका प्रिवेंट कर सकता है कोरोजन को और इसको हम अलोइंग कहते हैं, फाइन। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पर देखो एग्जाम्पल की बात करती हूँ, आप क्या कर सकते हो, अगर आपने ले लिया, आपने आ, क्या किया, आप आयरन को अलॉय कर रहे हो with carbon, right. So iron को जब हम अलॉय करते हैं विद कार्बन, सो आपके पास बन जाता है स्टील, राइट। और आप देखते हो कि स्टील के जो हमारे पास यूटेंसिल्स होते हैं उनको हम डेली वेयर में यूज करते हैं, सॉरी डेली पर्पसेस में हम उनको यूज करते हैं, राइट। सो आप देख सकते हो क्योंकि वो आपका कोरोजन रेजिस्टेंट होता है due to the it's due to its mixing with carbon, right. Next हमारे पास जो प्रिवेंशन मेथड आपका यूज हो सकता है वो होता है आपके पास इलेक्ट्रोप्लेटिंग, क्लियर। अगर मैं बात करती हूँ आपकी इलेक्ट्रोप्लेटिंग की, सो आपको समझना होगा इलेक्ट्रोप्लेटिंग, राइट। सो आपका जो प्रोसेस होता है इलेक्ट्रोप्लेटिंग का, इसमें क्या करते हैं हम, इसमें हम बेसिकली क्या करते हैं, प्लेट करते हैं आपकी layer of layer of chromium को हम क्या करते हैं, प्लेट करते हैं over the surface of the metal, right, over the surface of the metal, मतलब जिस मेटल को हमें कोरोजन से प्रिवेंट करना है उसकी सरफेस पर अगर हम लेयर ऑफ क्रोमियम को प्लेट कर देते हैं उस प्रोसेस को इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहते हैं, जिसकी वजह से अब आपका वो मेटल भी क्या है प्रिवेंट हो सकता है from your corrosion, right. Third आपके पास क्या होता है, गैल्वेनाइजेशन।
फाइन। सो अगर मैं गैल्वनाइजेशन की बात करती हूँ, सो गैल्वनाइजेशन बेसिकली क्या होता है कि आपको पता है कि कोरोजन हम यूजुअली आयरन metals के केसेस में देखते हैं। सो अगर हम क्या कर रहे हैं, आपने कोई आयरन मेटल लिया आपका, राइट, और उसको आपने डिप कर दिया into your molten zinc, molten zinc, जिसकी वजह से अब आपके पास क्या होगा, जैसे ही आपने आयरन को डिप किया इनटू द मोल्टन जिंक, अब आपके पास क्या होगी, एक लेयर जो होती है, लेयर ऑफ जिंक जो होती है वो बेसिकली आपकी फॉर्म्स हो जाती है ओवर आयरन, राइट। और इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, गैल्वनाइजेशन कहते हैं। सो गैल्वनाइजेशन प्रोसेस में हम क्या करते हैं, जिंक की लेयर को हम बेसिकली फॉर्म करते हैं ओवर द आयरन मेटल, जिसकी वजह से भी आप क्या कर सकते हो, कोरोजन को प्रिवेंट कर सकते हो, राइट। सो ये आपके तीन मेथड्स हैं। So this is your desired answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।